नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज़ प्लस पे। बढ़ते हैं अभी की प्रमुख खबरों की ओर। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, अर्थात जहां नारी का सम्मान, उनका सत्कार होता है, वहां स्वयं देवता वास करते हैं। भारत हमेशा से ही एक देवभूमि रहा है। वो रानी लक्ष्मीबाई की अंग्रेजों के खिलाफ मां काली बनकर हुंकार हो या स्वर कोकिला लता मंगेशकर की देवी सरस्वती की तरह दुनिया को मोह लेने वाली मधुरतान, सबका गवाह भारत ही रहा है। नारी काली, दुर्गा, लक्ष्मी हर रूप में समाज में रहती है। हाल ही में तमिलनाडु में प्राकृतिक आपदा आई। इस दौरान एक महिला पुलिस निरीक्षक ने यह साबित कर दिया कि नारी के हाथ यदि रोटियां बना सकते हैं तो मुसीबत के समय किसी व्यक्ति का बोझ भी उठा सकते हैं। ये हम नहीं कह रहे, कह रहा है ये वायरल वीडियो।
भारी बारिश और जलभराव ने तमिलनाडु को जकड़ लिया है। इस अराजकता के बीच एक महिला पुलिस निरीक्षक ने सामने से बचाव कार्य का नेतृत्व करके एक मिसाल कायम की। राजेश्वरी नाम की इस महिला पुलिसकर्मी का एक वीडियो सामने आया है, जो एक बेहोश आदमी को अपने कंधों पर ले जा रही है और फिर उसकी त्वरित निकासी सुनिश्चित कर रही है। वीडियो में राजेश्वरी को जलभराव वाले क्षेत्र में बचाव कार्य को देखरेख करते हुए दिखाया गया। जैसे ही बचाव दल ने तेज हवाओं से गिरे एक पेड़ की शाखाओं को काटा, वहां पे एक बेहोश व्यक्ति दिखा। राजेश्वरी बेहोश आदमी को देखते ही उन्हें ऑटो की तरफ ले जाती हैं। वो बेहोश आदमी को तिपहिया वाहन की पिछली सीट पर बिठा देती हैं और जैसे ही वाहन दूर जाता है, पुलिसकर्मी खराब मौसम में क्षेत्र को साफ करने के अपने काम पर वापस आ जाते हैं। चेन्नई के पुलिस आयुक्त शंकर जिवाल ने भी महिला पुलिस के उत्कृष्ट कार्य के लिए उनकी सराहना की। राजेश्वरी, जो चेन्नई की टीपी चतरम पुलिस स्टेशन में एक पुलिस निरीक्षक हैं, बचाव कार्य में सक्रिय रूप से शामिल हुई और मानसून की शुरुआत के बाद से राहत गतिविधियों और, और हर दिन अपनी टीम के साथ आश्रयहीन को खाना खिला रही हैं। डेस्क न्यूज़ प्लस।
जहां एक ओर सभी चुनावी दल महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हैं, हर क्षेत्र में महिलाएं आगे हैं, तो वहीं कई जगह महिला का अपमान और तिरस्कार भी होता रहता है। ऐसा ही एक दिल झकझोर देने वाला मामला प्रदेश की राजधानी लखनऊ से सामने आया। लखनऊ में अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में अनुसचिव पद पर कार्यरत एक अफसर पर एक महिला कर्मी के साथ जबरदस्ती करने का एक वीडियो सामने आया है। पीड़िता 2013 से संविदा पर कंप्यूटर ऑपरेटर के पद पर है। उस पर अनुसचिव जबरन शारीरिक संबंध बनाने की कोशिश करता है। महिला ने पुलिस में शिकायत की तो पुलिस भी उस कर्मी इच्छाराम के दबाव में थी। बाद में वीडियो वायरल होने पर पुलिस को इच्छाराम को गिरफ्तार करना ही पड़ा। अभी के लिए बस इतना ही, पर लगातार बने रहिए न्यूज़ प्लस के साथ और सब्सक्राइब कीजिए न्यूज़ प्लस 24/7। नमस्कार।
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 into seven channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।